बंद के आदेश के बाद भी चल रहा कोचिंग सेंटर शंद रूप्यों के खाफेर बच्छों की जिंदगी से हो रहा अखिलवाण प्राइवेट तिक्षक कर रहे बच्छों की जिंदगी से खेल अधिकारियों के आदेशों की उड़ाई ज़ारी है धजिया बता दे कि करोना खाल में चुक्चाप चला ज़ा रहा है कोचिंग सेंटर करोना के चोटे फिरोजबाद में लगातार मरीजों की संख्या बढ़ रही है और उत्तर प्रदेश सरकार में स्कूल और कोचिंग सेंटर बिलकुल बंद रखने के आदेश दिये हैं जिरोजबाद में आस्वाबाद पार जीत क्लासिस के नाम से एक कोचिंग सेंटर चड़ रहा है जिसमें सवान शात शात्राएं बिना शोशल डिस्टंसिंग का पालन किये हुए पढ़ रहे थी जब इस बारे में जुरा विद्याने निरिश्ट से बात की गई तो उनका कहना था कि कोचिंग सेंटर वालों को पहले ही बता दिया गया कि कोई भी कोचिंग सेंटर नहीं खुलेगा और अगर खुल भी रहा है तो उसके खिलाफ पक्त सक्त कारवाई की जाएगी तस्मीरे आपके सामने हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर सोशल डिस्टंसिंग को ताक पर रखकर और सरकार की आदेशों को ताक पर रखकर कोचिंग सेंटर चुलाए जा रहा है करोना काल में बच्चों को पढ़ना इतना जरूरी है चंद रुप्यों के खातर जिन्दगी के साथ खिलवाण के जा रहा है कर दो लोग कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है जो लोग इस समय पढ़ा रहे हैं वो कहीं भी किसी के घर में बच्चों को उगला के जो इस समय बेरोजगार लोग है मुझे लगता है वो लोग इसमें ज्यादा प्रधिवाब कर रहे हैं और जिनके कोचिंग हमारे जहां रजिस्ट्राइब है तो अभी तो उनकी कोई मैं जाकर देगा वहां कोई कोचिंग नहीं जख रही है उनकी कोचिंग जाके भी तो ईएल बादया प्रम、 कोचिंग देख प्रेगताल प्रिख़।